पुर्षोत तम्मास नी कथा अध्याय चोथो, मल्मास नी दुखत कथा सूत पुराणी शोनकादी मुनियोने उद्देशी ने बूल्या, भगवान नारायन, नारक जीने कहछे, तेमस्रीक्रिष्न पांडवोने संबड़ावे छे, के त्यार पछी मल्मास नुशू बन्यो, तेहुं तमारी समक्ष कवच्यू, ते तमे सांपडो, दुख, तीरसकार अने अपमानने लिदे मल्मास नुशीवन, जेर जेव बनी गयो हतू, भगवान विश्णोना चरण कमरनो स्वर्ष करी तेने पोताना दुखु कहवा मांडिया, हे दया सागर, हुँ कई न सुझवादी अकडा एलोने मुन्जा एलो, आपना शर्णे आवयो छू, लोकोई मारो तिरसकार करी, हड़दूत कर्यों छे, हुँ अनात चु, आप मारू रक्षन करो, मल्मास नाम आपी ने मारा भायोय मारू गोर अपमान कर्यों छे, मारू जीवन अस अह्य बनी दित बनावी दिदू छे, मारो कोई अधिश्ठाता नथी, आ त्रीस दीवस तरम्यान अंक्रमन अटकी जाये छे, आथी मने हड़दूत करवामा आवे छे, प्रभू, आपे देवकीने कंसना भहे माती मुक्त करी हती, यमुनाना विश्मय जड़ती, मृत्यू पामेल गोप बाड़कों ने आपे सजीवन कर्या हता, दुष्ट दुशाशनना हाथ माती, द्रव आप मारो धार करो, आटलू कही मलमास पोके-पोके रडवा लाग्यो, भगवान विश्मु तेनी प्रतिये दयालावी बोल्या, वत्स दुखना समय मा दीरज दारण करवी जोईये, रडवा थी कई वर्दू न थी, मारे शर्णे आवेल कोईपन दुखी संकट मुक्त थाय पाचो फर्तो न थी, मारा दाम मां और मारा शर्ण मां दुख के शोक नू ते बज मृत्यू नू नाम निशान जुवा नहीं मड़े, हुँ तने दुख मां थी मुक्त करिश, तारे जे कैवू होई, ते धैर्य अने शान्ती थी कै, भगवान विश्मु ना आवा वचनों स सांबडी मल मासने आनंद थयो, ते बे हाथ चोडी बोल्यो, हे परम गुरुपाडू, मारो दुख में आपनी समक्ष चाहेर करी दिदू छे, मारो तिरसकार न थाए, मारो तिरसकार न थाए, मारा जिवा अन्य मासो, पक्षो, अने तिथियो अने जेम अधिश्चनाता देव छे, ते मारो पण अधिश्चनाता स्थापित करो, आ मास मा शुब कार्यों थैशके तेवी आप कुरुपा करो लोको मने मल मास न कहे तेने माटे मारो योग्य नाम करण करी आपो आप दिन दयाडू छो मारा उपरना आ कष्टो मने मरण तुल्य लागे छे मने ते माथी उगारो आम कैने मल मास मुर्चय पामी भगवान विश्णों ना चरण मा धळी बढ़यो श्री ब्रुहन नारदिय पुराना पुर्शोत्तमात्म्यनो मल मास नी दुखत कथा नामनो चोतो अध्याय सम्पूर्ण हवे पुर्शोत्तमास नी पावन कथा वाचिये मुक्दानी कथा अवन तीमा विश्णूदेव नामनो ब्राम्मन रहतो हतो तेने देवल औने माधव नामना बे दिगरा हता उमरलायक थता बन्ने दिगरावने परणाव्या देवलनी पत्नीनो नाम रूपवती हतु तेना नाम प्रमाने ते स्वरूपवान हती, पन ते इर्शाडू अने कप्ती हती माधवनी पत्नीनों नाम मुगदा हतु ते सवने मुगद करे, तेवा गुणवाडी, सुशील, स्नेहाड, दयावंत, सरण स्वभावनी भली भोडी हती समय जता, विश्णों देव मांदो पड़ेव, अने मरण पाम्यों, हवे घर नी जवाब दारी, देवल, अने माधवना माथे आवी पड़ी थोड़ा समय सुधी तो तेमने जेम तेम चलाव्यो, परन्तु बापनी मुडी खलास्तता, तेवो मुझ जाया जिवन निर्वाह माटे बन्ने मेहनत करवामा कचाश राखी नहीं, परन्तु भाग्य पासरू नहीं, तेथी तेमने कई लाब मल्यों नहीं बन्ने भायो विचारवा लागया कि अहीं आपडी विद्यानी कदर थती नथी, अने नसीप पण कईक वाकू लागे छे माटे परदेश खेडवो, परदेश मा सारी कमाणी करी शकी जू, तिया आपडी विद्यानी कदर थशे, आम बन्ने भायो ये परदेश खेडवानी तयारी करी समय जता पहला माधवने थयू, मारी गेरहाजरी थी मारी पत्नी मुग्दा, अकडाशे अने मुञ्जाशे, माटे मोटी भाबीने भलामन करतो जाओ, आम विचारी तेने जती वक्ते भाबी रूप वतीने कहिू, भाबी तमे घरमा वडील छो, समझदार छो, मारी तमे मुग्दानों द्यान राक जो, तेने ओझू आववा देशो नहीं, कोई वेडा तेना थी कोई भूल थे जाए, तो तमे मोटू मन राखी, तेने दोरवनी आप जो, बनने हले मडीने रह जो, बनने भाईयो परदेश कमावा माटे गया, पछी रूप वती बोतानों अ एक दिवस रूप वतीये रांधवानी बाबत मां मुग्दा साथे बव जगड़ों करियो, तेने दक्का मारिया, ठोसा मारिया, तमाच्या मारिया, अने हडसे लो मारी घर मा थी मुग्दाने बार काटी, ते तो रोती ककड़ती पेरे कपड़े गन्नी बार निकड़ी गई अने थोड़े दूर एक ओरडी खाली पड़ी हती, तेमा जैने रही, त्यां आजू बाजू रहता लोकोंने मुग्दानी हालतु पर दया आवी, तेव निराधार मुग्दाने वासन कुसन दाना दुनी आपया, तेथी मुग्दाने रहत थे, ते लोकोंना तियां कामकाच करीने गुजरान चलावा लागी, मुग्दा बोली अने सरण स्वभावनी हती, कोईनु काम करी जुटे तेवी बोली हती, ते कोई वेडा रूपवती ने तियां खबर पुछवा जाती, अने तेमना घरनू कामकाच पन करी आपती, पन रूपवती ने तेनू कोई गुण नो तो, दुष्ट स्वभावनी, रूपवती मा, कोई सारो गुण देखा तोज नहीं, ते अभिमाननी पुतडी हती, ते दंब करवामा पावर दी हती, एवो दंब करे के भलवला छेतराई जाए, दर्मध्यान मा जराय श्रद्धानी, पन बनी ठनीने सांच पड़े नापे, आ बदू ते लोकोंने देखाडवा माटे करती हती, आम करता अधिक पुर्षो तम्मास आव्यो, अवंधीना नर नारियों व्रत चालू करिया, सवारे वेला उठी नदी एस्नान करवा जाए, काठा गोर्मानी वार्ता सांबडे, दान पुन्य करे, अने देव दर पुर्षने जाए, मुगदा एटली बदी भूले हती, के पुर्षो तम्म्मास आव्यो, अने तेना महिमानी तेने मुद्दल खबर नौती, जैरे रूप वतीने तेने हाथ मा, पुजानो थाणले ने नदी ए नावा जती जोई, त्यारे एने ख्या अलाव्यो, के ते कोई व्राद करे छे, ते व्राद जाणवानी इच्छा थाई, इटले रूप वती पासे, व्राद शानो छे, शूविदी छे, ते अंगे पूचियू, त्यारे रूप वती ए, छणको करीने तेने कहिपन जवाब आप्या वगर काडी मुखी, आथी मुगदाने गणो दुख थ गयो, ते घर तरफ पाची फरी रही हती, तिया रस्तामा रूप वती नी बहन पणी श्यामा मली, तेना नाम प्रमाने तेना गुण हता, तेनु मुख तो भुळू हतु, पन ते मन नी मेली हती, कूड कपटमा ते रूप वती थी चार हाथ चड़े ते भी हती, ते मीठी मी किये ने निराज जोईने श्यामा ये पूचियू, केम बेन, आजे तु अटली बदी उदास केम छे, तारे माते कई दुखावी पडियू छे, मारा थी शक्या हाशे, तो हुँ तारा दुख मा भागी दार थाईश, तने मदात करीश, भोले मुखदा, श्यामाना शब्दो कही जानती न थी, मारी जेठाणी ने पूचियू, तो तेन में मने दुदकारी काटी, बेन, तमें आ व्रत विशे जानता हो, तो मने कहो, हलका प्रकृतीनी श्यामाई, मुखदाने हेरान करवा, तेने पूरुशोत तम व्रत नी अवली विदी बतावता कहियू, आ अधीक मासनू बिजू नाम, मल मास छे, आ व्रत बे प्रकारे थाये छे, एक तो आ बदा करे छे, सवारे उठीने नदिये स्नान करवू, काठा गोर्मानू पूजन करवू, कथा वारता सामबढवी, दान दक्षिन करवी, एक्टानू करवू, पुर्षोत्तम भगवाननी बक्ती क करवी, आएक प्रकार थायो, जयारे बिजो प्रकार कुपत छे, गणा होच आलोको आ प्रकार विशे जाने छे, हुँआ गुपत प्रकार नी विधी जानू छू, आ बिजिवीदी ततकार फोल अपनारी छे, तेना थी तारो दुख जल्दी दूर थाशे, बेन, मने तमे ज गुप्त विदिवाडू व्रत कहोच्व ते जणावो मारे तेज व्रत करवू छे। तु आटलू करीश तो तारू बद्दू दुख नस्ट थाई तु गणीच सम्रोद्ध अने सुखी थाईश। बोले मुग्ता आश्यामानी छेत्रामनी थी वाग्ती बोलवाई गई। एने तो शब्द शब्दनू पालन था एरी ते व्रत शरू कर्यूप। ते तो रोज सवारे खूप ठंडीमा एक्ठा तता गंदा ता पाणी थी नावा लागी, गंदा ता पाणी थी पिपडानू पूजिन करवा लागी। ने अनिच्चाय पन त्रोण समय तीखी तम तम ती वस्तू ओखाती। छेल्ला दिवसे मुगदा श्यामा पासे जईने कहवा लागी। बेन तमे केल ते मुझब में व्रत करियू छे। हवे तो पुर्षोत्तम भगवान मारा उपर प्रसन न थशे ने। श्यामा कहे हा बेन तु जे पिपडानों पूजन करती हती। ते पिपडाये जहिने सांजे कहजे के हे पिपडामा रहला पुर्षोत्तम भगवान में साच्चा रदैधी मल मासनों व्रत करियू होए तो मने आग्या आपो। इटले हूँ तेनों उद्यापन करू। मुगदा वचमा बोली पुन बेन भगवान ना आवे तो श्यामा कहे एवु तो बन्तू अशे भगवान राजी होई एटले तरत उद्यापन करवानी आग्या करशे। ए विडाये तारे हाथ जोडीने केवानों के भगवान काले मारे त्या जम्मवा आवजो। श्यामा मुगदानी भोलपणनों लाब लई तेने बनावती है थी। भोली मुगदा तो गंधा ता पाणीनों लोटो लई ने पीपडा आए गई अने पाणी रेडीने पीपडाने जम्मवानू आमंत्र नाप्य। बोली मुगदाना भोलपण पर रिजिला बगवान बुल्या दिकरी तारा भोलपण पर हुँँ प्रसन न चुँँ अवश्य तारे गयर जम्मवा आविश। परन्तु कोई मारा माटे पूच परच करे तो तुँ एवु कहजे के परदेश फरवागयल मारोब्भाई एका एक आवयो छे ते आवनार छे। मुगदा तो आनंदमा आवी गई ते तिया थी सीधी श्यामाने गयर गई अने बदी बात करी तो श्यामा ए मुगदा नी सत्य बातने मशकरीमा उडावी दिधी अने तेनी हजू वदू फजेती थाए ते द्रश्टिये कहिँ मुगदा तु उजवनु करे तेमा एकावन ब्रामणोंने जम्मा बोलाव जे रसोई मा तारे बदी रसोई बनावी परन्तु लाडू तो एक मोटो बनावानो अने जारे तारो भाई बनीने बगवान आवे तेमने एक लाडू आपी सवने पिरसी देवानू कह जे बोले मुगदा ए आबदू साच्चु मानी ती 51 ब् जम्मा ना नोत्रा दयावी समय तता ब्रामणों जम्मा आववा लागया मुगदा पुर्जोतम भगवान नी वाड जोती उबी हती ते ब्रामणोंने कहवा लागी थोड़ी बारमा मारो भाय आवे छे पची तमने बदाने जम्मा बेसाडू छू रूप वती पन 101 जम्मा माटे अववा लागया हता समय जेम जेम वित्तो गयो तेम मुगदा ने जिनता थवा लागी तेने मनोमन पुरुषोतम भगवान ने याद करया एवा मा त्यां आगड एक तेजस्वी जुवान आवयो अने बोल्यो अही मुगदा बेंदरे छे मुगदा तो हर्ष्ण आसु वहावती दोडी आवी बाई नो हाथ पकड़ी लिदो भगवान मंद मंद हस्वा लागया मुगदा बोली मारो भाई मारा भाई आजे गणा दाहाडे बैनने तिया बुलो पड़े आवो गर्मा बेसो हजू तो भूदेवोने जमाडवाना छे मुगदा भगवानने घरमा लई जई बेसाड़िया पची बदा ब्राम्मनोंने जम्मा बेसाड़िया पत्रडा मुख्या पची तेने भगवानने जे एक मोटो लाडवो बनावे उहतो ते आपीने कहिऊं आ एककज लाड़ूमा बदाने जमाडवाना छे भगवाने एक मोटी कथ्रोड लीधी तेमा लाड़ूमुकी तेना उपर कपडू ढाकी दिदू पची तेओ पीरस्वाने कड़्या भगवान ब्राम्मनोंने पूझता जाए अने ते कहे तेटला लाड़ूमुकता जाए साथे साथे बीजी रसोई पन पिरसाथी हती भगवाने रसोई मा एवी मिठाश मुकी कि ब्राम्मनों होशे होशे हरक ती जम्वा लाग्या जम्ता जम्ता तेओ ने अम्रूतना ओडगार आववा लाग्या ब्राम्मनों जमी रहा पची पत्रडामा मुकेल पडिया तेओ ए सोनाना दीठा मुगदाय तरेक ब्राम्मनों ने सोनाना पडिया आप्या दक्षीनामा सोनाना पडिया मडता ब्राम्मणों मुगदानी जय बुलावता अने आशिर्वादाप्ता पोद पोताना घरे जवा लागया आबाजू रूपवतिये 101 ब्राम्मणोंने जम्मा बेसाड़िया पत्रडा मुख्या अने लाडू पीरस्वानू चालू थयू लाडू मुगता ते लाडू माटीना देखाया ब्राम्मणों गुस्से थई बदा उबा थई गया अने तेओ समझया के रूपवतिये तेमनी मशकरी करी छे तेथी तेनी उपर फिटकार वर्सावता बदा तियां थी रवाना थई गया लाडू माटीना बनेल जोई रूपवती आश्चर यपामी तेने मनमा संधे थई गयो के पुर्शोत्तम भगवान मारा उपर नाराश्थाईने आम कर्यो हशे तेने काने मुगताना उजवनानी वातो आवी आवा बद्दा ब्रामणो तेनी रसोईना वखाण करता हता अने दक्षिनामा सोनानो पडियो आपयो ते वाद जानी तेने लाग्यो के पुर्शोत्तम भगवान मुगदा उपर प्रसन थाई तेनो उद्धार कर्यो छे अने मारी उपर तेमनी अव कृपा थाई छे मुगदाने तियां बदाय जमे लिधू हतू फक्त मुगदाने जम्मानो बाकी हतू भगवान मुगदाना हातमा लाडूनो थोडो प्रसाद मुकी ते खाई जवा जणावियो ते प्रसाद खावानी साथेज मुगदानू बोडपन अद्रश्य थाई गईू अने तेनी बुद्धी तेजय स्वी बनी अने तेना वदानू उपर अलोगिक तेज पत्राई गईू मुगदा भाईना स्वरूप मा आवेला उर्षोतम भगवानने उड़की गई अने तेमना चर्णों पकडी लिधा ते बोली हे नात मारा उपर आपे अन हद गुरुपा करी छे आप पोताना खर स्वरूप मा प्रगट थै मने दर्शन आपो मारू कल्यान करो भगवान पुर्शोतम पोताना स्वरूप मा प्रगट थै मुगदाने दर्शन आप्या अने आशिर्वाद आपीने कहिऊं थुडाज समयमा तारू पती अडलक कमानी करीने पाचो आउशे तारा पुणय बढ़ना प्रभावे तारू आखु घर, सुक अने सम्रुद्धी भोगवशे अने जीवनना अन्ते तु तथा तारा पती सदे हे बैकुंट पामशो कप्टी श्यामाना कहवा थी ते जे गंदाता पाणी थी कुंडी मा स्नान करेल एक कुंडी हवे मुगदा सरोवर तरीके प्रख्यात थशे जे कोई भाविक आ सरोवर मा स्नान करशे तेना सर्वे पाप बढ़ी जशे मुगदा हाथ जोडी उबी रही हती अने बदू साम्बडी रही हती त्यां तो एक जमतकार साथे प्रभू अंतरधान थे गया आवात नगरमा वायूवेगे प्रस्री गई बधा मुगदा ने सती समझी तेना दर्शन करवा आवा लागया रूप पतिये आ बद्धी वात जानी त्यारे तेने खूप पस्तावो थयो ते मुगदा पासे जय तेने पगे पड़ी माफी मांगी पोताने गेर ले गई त्यार पची देराणी जेठाणी संपीने रहफा लागया थोड़ा दीवस पची तेमना पतियो अडड़क कमाणी करी गेर आवी गया आ बदू पुर्शोत्तम व्रतना प्रतापे धवाथी नगरीना मुट्टा भागना लोकोए हवे पची आवनार पुर्शोत्तम मासमा व्रत करवानों संकल्प कर्यो कथार उड़ी मुग्दा तणी सामबडशे जे नरनार पापो बड़ी जशे अने सफण थशे अवतार बोलो पुर्शोत्तम व्रतना जै जै शिक्रिश्ना